तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं toyota Innova Crysta के बारे में। अब ये गाड़ी जो है इसमें फीचर चाहे कम हो, चाहे इसकी प्राइस ज़्यादा हो सेगमेंट से, लेकिन फिर भी लोग इसको ही ख़रीदना पसंद करते हैं। अब उसका सीधा और सिंपल रीज़न ये है कि भाई गाड़ी जो है वो बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है और टोयोटा सर्विस वगैरह जो है वो भी अच्छी देता है। बाकी गाड़ी के जो पार्ट्स वगैरह है वो भी आसानी से मिल जाते हैं। मेन मेन रीज़न तो वही है सारे, जो कि आप सबको पता होंगे। वैसे इस गाड़ी के ओवरव्यू के बारे में बात कर लेते हैं, हमने कभी भी इस गाड़ी के बारे में डिस्कस नहीं करा है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प से। तो गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पर प्रोजेक्टर देखने को मिलेगा, यहाँ पर रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा और यहाँ पर पायलट लैम्प टाइप को देकर रखा हुआ है। बाकी यहाँ पर आपको इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा, जिसकी हाउसिंग आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेगी और यहाँ पर एकदम छोटू सा आपको फॉग लैम्प देखने को मिल जाएगा। बाकी फ्रंट से और बात करी जाए तो यहाँ पर आपको ग्रिल देखने को मिल जाएगी। ग्रिल पर भी आपको क्रोम एलिमेंट देखने को मिलता है नीचे की तरफ, और पूरी ग्रिल जो है वो आपको ओवरऑल ब्लैक देखने को मिल जाती है। बाकी सेंटर में आपको टोयोटा का एकदम बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है। इस लोगो के लिए ही ये गाड़ी जो है वो लगभग तीन से चार लाख रुपए ओवर प्राइस है। बाकी इस गाड़ी के अंदर यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर भी देखने को मिल जाता है फ्रंट की तरफ वाला। अब बढ़ते हैं साइड में, तो गाड़ी साइड से बहुत ज़्यादा लंबी है, लगभग 4.6 मीटर इसकी लेंथ वगैरह जो है वो बताई जाती है। अब बात करते हैं इसके डायमंड कट अलॉय व्हील की। लुक वाइज ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को पहले वाले से। बाकी इसकी डिज़ाइन जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और अगर इसकी टायर प्रोफाइल की बात करी जाए तो ये आपको लगभग दो सौ पंद्रह पचपन आर सत्रह का देखने को मिल जाता है। अब आते हैं गाड़ी के साइड में ओ आर वी एम्स की तरफ। तो ओ आर वी एम पर आपको ये क्रोम वाला जो एक्सेसरी है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर वगैरह देखने को मिल जाएंगे। बाकी ये डोर हैंडल वगैरह देखने को मिल जाएगा। रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पर देकर रखे हुए हैं। डोर की लेंथ वगैरह भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाता है। और विंडो लाइन पर भी आपको क्रोम वगैरह जो है वो देकर रखा हुआ है। बाकी अगर रूफ की बात करें तो रूफ रेल्स वगैरह जैसी चीज़ें देखने को नहीं मिलती, लेकिन यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। ये आपको स्पॉइलर देखने को मिल जाएगा। स्पॉइलर पर ये स्टॉप लैम्प वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको डिफॉगर, वाइपर वगैरह जैसी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। एलईडी टेल लैम्प तो यहाँ पर देखने को नहीं मिलते, लेकिन सारे ही सारे आपको हेलोजन में देखने को मिल जाएंगे। बाकी ये बैजिंग वगैरह कर रखी हुई है, ये इंजन की बैज लगा कर रखा हुआ है और वेरिएंट का बैज लगा रखा है। और बम्पर पे आपको चार के चार पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हो। साथ ही में यहाँ पर जो है वो आपको रिफ्लेक्टर वगैरह देखने को मिल जाता है। अब मैं अंदर चलूँ इससे पहले चाबी के बारे में बता देता हूँ। तो गाड़ी की चाबी आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। अब ये चाबी मेरे को सही बताऊँ तो पसंद नहीं आई, क्योंकि एकदम हल्की हल्की सी चाबी है, एकदम लो क्वालिटी की। साथ ही में ये जो लॉक अनलॉक का ही बटन देकर रखा हुआ है। अब इतनी बड़ी गाड़ी और इतनी महंगी गाड़ी के हिसाब से इसमें यहाँ पर आपको बूट रिलीज़ करने का भी बटन मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं देकर रखा हुआ है। अब सीधा अनलॉक करते हैं गाड़ी को और हम बढ़ते हैं गाड़ी के अंदर की तरफ।
तो अंदर सबसे पहले आपको ऐसा कुछ दरवाज़ा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिलेगी। ये डोर क्या मतलब ओपन करने का लीवर है। साथ ही में यहाँ पर पावर विंडो के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। साथ ही में ओ आर एम कंट्रोल भी आपको यहीं पर देकर रखे हुए हैं। बाकी ये आपको फैब्रिक फिनिश देखने को मिलेगी, ये लेदर में नहीं है। और ये वाला जो है वो आपको बॉटल होल्डर कंपार्टमेंट देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर जो है वो स्पीकर वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जिनकी क्वालिटी ठीक है। अब बात करते हैं गाड़ी की सीट्स की। तो गाड़ी पर आपको लेदर अपहोल्स्ट्री देकर रखी हुई है। साथ ही में आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट भी देखने को मिल जाता है सीटों में। अब अगर ओवरऑल डैशबोर्ड की बात करी जाए तो ओवरऑल डैशबोर्ड में आपको यहाँ पर हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलेगा। आ, बाद में ये वाला जो है वो आपको थोड़ा बहुत ऐसे सॉफ्ट टाइप या फिर आप पियानो टाइप ही कह सकते हो, मतलब एकदम ग्लॉसी ग्लॉसी सा फिनिश देकर रखा हुआ है। और नीचे की तरफ भी आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिल जाएगा। आ, ये वाला कुछ कंपार्टमेंट देकर रखा हुआ है, आप चाहो तो इसमें ग्लास होल्ड मतलब ग्लास वगैरह डाल सकते हो, ग्लास होल्डर कह सकते हो आप इसको। बाकी यहाँ पर इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन देकर रखा हुआ है, इसको दबाओगे तो ये सब चालू हो जाएंगे। बाकी इधर की तरफ आपको जो है आ, वो ये फ्रंट पार्किंग सेंसर का बटन देखने को मिल जाएगा। आ, ये कोई बटन देकर रखा हुआ है, शायद से स्क्रीन पर लिखा हुआ आ रहा होगा आपके पास में। बाकी ये वाला जो है वो हुड ओपन करने का है आगे वाला, और ये जो फ्यूल लिड आता है उसको खोलने के लिए है। बाकी हम सीट पूरी पीछे खिसका देता हूँ मैं, ताकि मैं अंदर आसानी से बैठ कर आपको बता सकूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के बारे में। स्टीयरिंग जो है अब आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब कैमरे का एंगल इतना अच्छा नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं सकता। स्टीयरिंग पर आपको कुछ कंट्रोल देखने को मिलेंगे, जो कि इधर वाले जो बटन है वो इस स्क्रीन के रिलेटेड होंगे और इधर वाले जो बटन है वो आपको इसके लिए देखने को मिल जाएंगे। बाकी इधर की साइड में आपको यहाँ पर क्रूज कंट्रोल वगैरह देखने को मिल जाएगा। स्टीयरिंग पर आपको ये यहाँ पर वुड फिनिश देकर रखी हुई है। यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ पर लेदर फिनिश देखने को मिल जाएगी। बाकी इधर की बात करें तो इधर जो है वो आपको सारे वाइपर के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे,
पर यहाँ रेन सेंसिंग वाला देखने को नहीं मिलता है।
साथ ही में इधर देखो तो इधर आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। बाकी ये स्टीयरिंग एडजस्ट भी हो सकता है, यहाँ पर इसको आप प्रेस करोगे तो आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हो। साथ ही में आप इसको रीच वाइज भी एडजस्ट कर सकते हो। एक हाथ से करना आसान नहीं होता है ये। बाकी अब बढ़ते हैं ये इसके स्पीडोमीटर की तरफ। तो यहाँ पर आपको एनालॉग में देखने को मिल जाएगा स्पीडोमीटर, और ये आपको एनालॉग में देखने को मिल जाएगा। बाकी सेंटर में आपको 3.5 इंचेस की या फिर इससे ज़्यादा बड़ी एक एलईडी पैनल देखने को मिलेगा। बाकी वार्निंग लाइट्स वगैरह जो है वो आपको सारी इधर ही देकर रखी हुई है, फिक्स्ड वाली इधर बीच बीच में भी देकर रखी हुई है, आप देख सकते हो। मैं आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ। तो इसमें आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे, जैसे रेंज हो गया, आफ्टर रीसेट हो गया, इसके बाद में इकोनॉमी मोड वगैरह बताएगा, क्रूज कंट्रोल में कितना वगैरह है वो सब चीज़ें आपको दिखा देगा। साथ ही में आप यहाँ पर थोड़ा बहुत म्यूजिक का कंट्रोल भी कर सकते हो। और ये ब्रेक दबा कर अभी चालू करने को बोल रहा है, मैं चालू नहीं करूँगा इसको। अब बढ़ते हैं सेंटर की तरफ। तो सेंटर में आपको यहाँ पर एक क्लॉक देखने को मिल जाएगी, इधर हैजार्ड लैम्प का बटन देखने को मिल जाएगा, और सेंटर में आपको ये टच स्क्रीन वगैरह देखने को मिल जाएगा। टच स्क्रीन के ऊपर आपको फिजिकल बटन भी देकर रखे हुए हैं, जो कि अच्छी बात है।
टच सेंसिटिव जो बटन होते हैं वो मतलब डिस्ट्रक्टिव होते हैं ज़्यादा, जब आप गाड़ी चलाते हो तो आपका ध्यान भटक सकता है उसमें, लेकिन ये चीज़ें देखकर रखी हुई है जो मेरे को अच्छी लगती है। बाकी इधर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। आ, ये टू जोन वाला है शायद से, क्योंकि इसमें रियर का भी ऑप्शन देकर रखा हुआ है। बाकी इधर एसी के बटन देखने को मिल जाएंगे और ये टेम्परेचर कंट्रोल करने का है वगैरह वगैरह। बाकी इधर नीचे आते ही आपको यहाँ पर कुछ बटन देखने को मिलेंगे। ये इको मोड का बटन है, ये पावर मोड का बटन है, साथ में ये ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी नीचे की तरफ आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा, इसी में आपको चार्जिंग पोर्ट भी देकर रखा हुआ है और ये सीधा कनेक्ट भी होता है इससे। और यहाँ पर आपको ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल जाएगा। बाकी इधर की तरफ देखो तो आपको कुछ स्पेस वगैरह देखने को मिलेगा जिसमें आप कुछ भी सामान वगैरह रख सकते हो। और इधर की तरफ आपको जो है वो कप होल्डर वगैरह देखने को मिल जाएगा और कॉइन होल्डर भी यहाँ पर देखकर रखा हुआ है। बाकी ये आपको गियर लीवर देखने को मिलेगा। मैनुअल वाला तो नॉर्मली आता है जिस पर लेदर रैप कर कर रखा होता है, वो मतलब कवर लगा के देते हैं। बाकी ये आपको ऑटोमेटिक देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको P R N D S वाला सिस्टम देखने को मिल जाएगा। सेंटर में आपको एक बड़ा बोतल होल्डर देखने को मिलता है जिसमें आप अच्छा खासा बड़ा बोतल रख सकते हो। और इधर आपको हैंड ब्रेक वगैरह देखने को मिलता है। इसके अंदर भी कवर किया गया है ताकि कचरा वगैरह अंदर की तरफ ना जा सके। अब यहाँ पर आपको सेंटर में आर्मरेस्ट देखने को मिलता है। आर्मरेस्ट के लिए लॉक दे रखा है यहाँ पर, इसको आप प्रेस करते हो तो खुलता है। बाकी स्पेस भी इसके अंदर ठीक ठाक सा देखने को मिल जाता है, देख सकते हो आप इसके अंदर। बाकी इधर की तरफ आपको I R V M देखने को मिलेगा। आ, ये मैनुअल वाला है, इसमें ऑटोमेटिक देकर नहीं रखा हुआ है, जो कि एक मतलब नेगेटिव पॉइंट कह सकते हो इस गाड़ी का। बाकी इधर आपको सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाएगा। आ, इधर जो है वो गाड़ी के ये लाइट वाला सिस्टम देखने को मिल जाएगा। आ, इधर ये ऑफ का बटन वगैरह वगैरह देकर रखा हुआ है। इसी में आपको एम्बिएंट लाइट भी देखने को मिल जाती है पूरी तरह से। बाकी ये आपको सनवाइज़र वगैरह देखने को मिलेंगे। सनवाइज़र के अंदर भी आपको ये वैनिटी मिरर देखने को मिल जाएगा। इसमें भी यहाँ पर आपको लाइट देकर रखी हुई है, लेकिन अभी चालू नहीं है, रीज़न मेरे को पता नहीं, ये लाइट देकर तो रखी हुई है यहाँ पर। बाकी इधर भी आपको लाइट के लिए ऑप्शन दे रखा है, लाइट नहीं है वो शायद से। और यहाँ पर भी आपको वैनिटी देखने को मिल जाएगा। बाकी दो ये ग्रैब हैंडल वगैरह देकर रखे हुए हैं यहाँ पर आपको चारों पैसेंजर के लिए। इधर भी देकर रखा हुआ है, छः पैसेंजर के लिए देकर रखे हुए हैं। पीछे भी है, मैं सोचता हूँ चार सीटर वाली गाड़ी है ये। और बाकी उधर की तरफ आपको सेम टू सेम डोर देखने को मिलेगा, खाली कंट्रोल वहाँ पर आपको थोड़े कम देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक छोटा कंपार्टमेंट देखने को मिलेगा ग्लव बॉक्स के लिए। इसमें आप अच्छा खासा सामान रख सकते हो, थोड़ा डीप टाइप भी है ये। इसमें मतलब पूरा मैनुअल पड़ा हुआ है, साथ में थोड़ा बहुत स्पेस वगैरह और है, और वहाँ पर कप सिरप भी पड़ा हुआ है। बाकी एक नीचे की तरफ आपको पूरा स्पेस देखने को मिलता है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा सामान देखने को मिल जाता है। ये यहाँ पर लॉक करने का भी ऑप्शन देकर रखा हुआ है, तो शायद से आप इसको लॉक भी कर सकते हो। अब ये टच स्क्रीन है, इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। वैसे बटन वगैरह देकर रखे हुए हैं तो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह देखने को मिल जाएगा।
अब इसके अंदर यहाँ पर आपको रेडियो का दिखा रहा है, तो आप यहाँ से रेडियो वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो। साथ ही में आप कैसे गाड़ी चलाते हो, कितना चल चुकी है, क्रूज़ कितना किया है आपने वगैरह वगैरह यहाँ पर आपको दिखा देगा। बाकी जो फ़ोन कनेक्ट है उसके बारे में यहाँ पर आपको दिखाएगा। और इतने ज़्यादा ऑप्शन देखने को नहीं मिलते हैं जितना आपको दूसरी कार में देखने को मिलते हैं, लेकिन आपकी डेली लाइफ को थोड़ा बहुत तो आसान बना ही सकती है। बाकी वहाँ पर आपको क्वार्टर पैनल वगैरह देखने को मिल रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। ये विजिबिलिटी भी बढ़ा देती है। बाकी अगर ओवरऑल विजिबिलिटी की बात करूँ गाड़ी की तो विजिबिलिटी भी गाड़ी की अच्छी खासी है। और ये शीशे वगैरह जो देकर रखे हुए हैं इनकी साइज़ भी ठीक ठाक है, आ, ये आपकी विजिबिलिटी को ब्रेक नहीं करता है। बाकी इधर पीछे की तरफ आओ तो पीछे भी आपको नॉर्मल सा डोर देखने को मिलेगा, जो कि पैसेंजर साइड देखने को मिल रहा था। आ, यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल, पावर विंडो का कंट्रोल और ये थोड़ा बहुत आपको कंपार्टमेंट देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आप बोतल वगैरह डाल सकते हो। स्पेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बोतल के लिए खाली यहाँ पर दे रखा है, लेकिन यहाँ पर भी आप बोतल डाल सकते हो, कम से कम तीन लीटर के आसपास अलग अलग हो तो आपके पास में। बाकी आप बैठते हैं, बैठना थोड़ा बहुत आपको थोड़ा मुश्किल लग सकता है इसमें, लेकिन इतना मुश्किल नहीं है। बैठने के बाद में ये काफ़ी कंफर्टेबल हो जाती है। बाकी ये वाली सीट जो है वो मैंने ड्राइविंग के हिसाब से एडजस्ट नहीं करी थी, मैंने एकदम पूरी तरह से पीछे खिसका कर रखी हुई थी। तो उसके बाद में मेरे को ये इतना सारा नी रूम देखने को मिल रहा है और इतना सारा लेग रूम देखने को मिल रहा है। बाद में अगर मैं थाई सपोर्ट की बात करूँ तो थाई सपोर्ट भी मेरे को अच्छा खासा देखने को मिल रहा है और हेड रूम की तो कोई कमी है ही नहीं यहाँ पर। बाकी अब बात करते हैं पीछे की कुछ एमेनिटीज़ की, यानी कि फीचर्स की। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेगा और ये आपको मोबाइल होल्डर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। और नीचे की तरफ आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देकर रखा हुआ है यहाँ पर। ये यूएसबी वाला है, मैं इसको बताना भूल गया था। बाकी दोनों ही सीट पर आपको पीछे की तरफ एक ट्रे देखने को मिल जाएगी और ट्रे के ऊपर भी आपको लगभग यहाँ पर कैपेसिटी दिखा रखी है कि यहाँ पर आप 10 किलो तक का कोई भी वजन जो है वो रख सकते हो। आप 10 किलो का अगर कोई बच्चा होगा उसको भी आप पीछे की तरफ बिठा सकते हो यहाँ पर। बाकी सीट पर आपको यहाँ पर थोड़ा वुड फिनिश देखने को मिलेगा, इसमें आपको क्लब कप होल्डर वगैरह देखने को मिल जाएगा, इसको भी आप ऐसे खोल सकते हो पूरा। बाकी सीट पर भी आपको नीचे कुछ पॉकेट वगैरह देखने को मिल जाएंगी दोनों तरफ और दोनों ही आपको सेम सेम सिस्टम देखने को मिलेगा। अब ये वाला शायद पीछे वाली जो सीट है उनको टक इन करने के लिए होगा, क्योंकि इससे सीट तो आगे नहीं खिसक रही है। आ, बाकी इधर की तरफ आपको रीडिंग लैम्प देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको एसी के कंट्रोल देखने को मिलेंगे और ये पीछे वाले एसी वेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ से भी आप क्या कंट्रोल कर सकते हो। आ, मैंने जैसे बताया था यहाँ पर डुअल जोन मिलता है, तो आप यहाँ पर टेम्परेचर वगैरह के लिए भी कंट्रोल कर सकते हो। बाकी यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत एम्बियंट लाइट देखने को मिलेगी, मूड लाइट आप कह सकते हो उसको। और सेंटर में भी आपको एक लैम्प देखने को मिलता है जिसको आप यहाँ से चालू वगैरह कर सकते हो। बाकी सीट पर आपको आर्मरेस्ट भी देखने को मिलते हैं, जो कि मैंने बताया नहीं है। और आर्मरेस्ट की क्वालिटी भी ठीक है और आप इसमें एकदम भारी सा हाथ भी रख सकते हो, ये नीचे नहीं जाने वाले हैं। ये तो सीट पूरी आगे खिसकी हुई है इसलिए। और सीट पर आपको इजोफिक्स चाइल्ड माउंट भी देखने को मिल जाएंगे। अब इन सीट को आप रिक्लाइन भी कर सकते हो, कैप्टन सीट है तो रिक्लाइन कर ही पाओगे। तो ये सीट मैं मतलब एकदम पूरी तरह से पीछे खिसका देता हूँ और पीछे खिसकाने के बाद मैं ये रियर सीट पर जाता हूँ। तो रियर सीट पर मेरे को कितना स्पेस मिलता है वो मैं आपको दिखा दूंगा। एकदम पूरी तरह से पीछे खिसकाने के बाद में मेरे को कुछ ऐसा स्पेस मिल रहा है। आ, मैं यहाँ पर तो बैठ नहीं पा रहा हूँ क्योंकि थाई सपोर्ट भी आप देख सकते हो।
तो यहाँ पर बैठना इतनी पोजीशन पर तो पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन अगर आप इसको आगे खिसका दोगे तो आपको यहाँ पर अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाएगा। बाकी रियर वाली सीट पर आपको यहाँ पर आम ये हेडरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर भी है, और ये थर्ड पैसेंजर के लिए भी ऑप्शन देकर रखा हुआ है। अब यहाँ पर जो आपका हेडरेस्ट लगेगा वो यहाँ पर प्लेस कर कर रखा है, आप देख सकते हो, वहाँ से इसको निकाल कर यहाँ पर लगा सकते हो। बाकी पीछे वाले पैसेंजर को ये एसी वेंट मिलते हैं और ये ग्रैब हैंडल मिलते हैं। इसके अलावा और कोई फीचर नहीं मिलता है। बस ये यहाँ पर बोतल होल्डर वगैरह देकर रखा हुआ है, यहाँ पर कुछ स्पेस वगैरह देकर रखा हुआ है। अब ये वाली सीट मैंने थोड़ी आगे खिसका रखी है तो आप देख सकते हो मेरे को अच्छा खासा स्पेस मिल रहा है। अब मैं अंदर की तरफ ही बैठा था तो ये सीट में ऐसे बीच में से होके चला गया, लेकिन आप यहाँ से क्या है कि टम्बल भी कर सकते हो सीट को। अब मैं गाड़ी का बूट स्पेस भी आपको दिखा देता हूँ। तो गाड़ी में आपको अच्छा खासा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। अब ये आपको एग्जैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, लेकिन आप यहाँ पर आसानी से दो तीन ट्रॉली बैग्स तो रख ही सकते हो और आप मतलब सात लोग के साथ में आराम से सफ़र कर सकते हो इस गाड़ी के अंदर। बाकी अगर आप चार पांच लोग ही जा रहे हो तो आप ये सीट जो है वो पूरी तरह से यहाँ पर टक इन कर सकते हो, जिसके बाद में ये अच्छा खासा स्पेस बन जाता है बहुत ज़्यादा। और अगर आगे वाली सीट अगर आप फोल्ड करो तो आप इसमें क्रिकेट वगैरह भी खेल सकते हो। बाकी आप गाड़ी का हुड खोल कर देख लेते हैं। तो ये हुड बहुत ज़्यादा भारी है इसकी बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से। और यहाँ पर आपको कुछ इंजन देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको 2.4 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलता है। इसके पावर फिगर वगैरह आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहे होंगे, लगभग 140 के आसपास है शायद से। बाकी स्टार्ट होने के बाद में ये ऐसा कुछ देखने को मिलता है। नॉइज़ वगैरह इसकी थोड़ी बहुत ज़्यादा है, लेकिन ठीक ही है, इतना तो मिलता ही है डीजल में। बाकी गाड़ी का इंजन बहुत ही ज़्यादा रिलायबल भी है। वाइब्रेशन वगैरह भी आपको यहाँ पर इतने ज़्यादा फील नहीं होंगे जितना कि आपको बॉलेरो वगैरह जैसी गाड़ियों में फील होते हैं। बाकी गाड़ी के अंदर आपको इतने अच्छे फीचर देखने को नहीं मिलते हैं जितना सेगमेंट ऑफर करता है। ना ही इसमें सनरूफ वगैरह आती है, ना ही कोई ऐसे फालतू के फीचर है कनेक्टेड कार वाले वगैरह वगैरह। लेकिन इसमें आपको ठीक ठाक से फीचर देखने को मिल जाते हैं जो कि आपकी डेली लाइफ को आसान बना सकते हैं। बाकी ये गाड़ी वैल्यू फॉर मनी तो नहीं कह सकते क्योंकि इसकी प्राइस बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन इसमें आपको ऑप्शन अच्छे खासे देखने को मिलता है, रिलायबिलिटी अच्छी देखने को मिलती है टोयोटा की, तो उसके लिए लोग इसको ख़रीदना पसंद करते हैं और बहुत ही भारी मात्रा में ख़रीदते हैं अभी भी इस गाड़ी को। तो that's all for video guys. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और इस गाड़ी के बारे में जितना बता सकता था मैंने उतना बता दिया है। अब अगर किसी और गाड़ी के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप comment सेक्शन में बता सकते हो।